नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय और विश्वसनीय चैनल। मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से एक सनसनीखेज वारदात सामने आई है, जहां प्यार के नाम पर मजहबी प्लान तैयार किया जाता था। यही नहीं, कई युवतियों को बेचा तक जा रहा था। वहीं मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने गिरोह पर शिकंजा कसा है। देखिए मजहबी फरेब की यह हमारी रिपोर्ट।
राजधानी लखनऊ में धर्मांतरण का मामला एक बार फिर गरमाया है, लेकिन इस बार धर्मांतरण के साथ युवती को बेचने का भी मामला सामने आया है। जी हां, मामला है लखनऊ के ठाकुरगंज इलाके से जुड़ा हुआ। इस इलाके में रह रहा युवक आमिर अपने पिता और भाइयों के साथ मिलकर युवतियों की खरीद फरोख्त का गिरोह चला रहा था। इसका खुलासा तब हुआ जब यह गिरोह पुलिस के हाथ लगा। आमिर नामक युवक ने रहीमाबाद की रहने वाली एक हिंदू युवती को पहले प्रेम जाल में फंसाया, फिर उसको घुमाने के लिए बाहर ले गया और उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। उसके बाद आरोपी युवक ने युवती पर धर्म परिवर्तन का दबाव बनाना शुरू कर दिया, लेकिन जब युवती इसका विरोध करने लगी तो उसको इस गिरोह ने बेचने का प्लान भी तैयार कर लिया, लेकिन पुलिस ने इस गिरोह को गिरफ्तार कर युवती को बिकने से भी बचा लिया।
राजधानी लखनऊ में एक धर्मांतरण का मामला फिर से सामने आया है। इस धर्मांतरण के मामले में केवल धर्मांतरण ही नहीं, उसको अगवा कर बेचने की बात भी सामने आई है। जिन चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है, हम उनकी तस्वीर भी दिखाएंगे। आप गाड़ी की तस्वीर देख रहे हैं, ये ठाकुरगंज थाने की गाड़ी है, क्योंकि ठाकुरगंज पुलिस ने जो गिरफ्तारी की है, गिरफ्तारी में जो लोग हैं उनकी तस्वीर आप देख रहे हैं। गाड़ी के अंदर जो ये चार लोग बैठे हैं, ये लोग एक युवती को अगवा कर बेचने के लिए जब मुंबई जा रहे थे तभी हरौनी स्टेशन के पास इन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इस मामले में बड़ी बात यह है कि जो युवती है जिसको अगवा किया गया था, उसने खुद पुलिस कंट्रोल रूम पर अपने अगवा होने की जानकारी दी थी, जिसके बाद इस मामले में गिरफ्तारी के लिए लगभग 125 पुलिसकर्मी लगाए गए थे। जब 125 पुलिसकर्मी लगाए गए तो उन्होंने लगभग साढ़े चार घंटे में इस पूरे मामले की सफलता हासिल की। तस्वीर देखिए, जिस तरीके से पुलिसकर्मी खुद ले जा रहे हैं। दूसरी तस्वीर एक आरोपी आपके सामने है, तीन आरोपी गाड़ी के अंदर बैठे हुए हैं। हम अपने कैमरामैन से कहेंगे एक बार फिर से ब-, तस्वीर दिखाएं गाड़ी के अंदर की, जिस तरीके से पुलिस कस्टडी में है। ये तीनों आरोपी आप देख रहे हैं, ये वही तीनों आरोपी हैं जिन्होंने एक युवती को अगवा कर बेचने का प्रयास किया था। फिलहाल इस मामले में बताया जा रहा है कि ये जो पूरा गिरोह है, इस मामले में अभी एक आरोपी फरार है। इसके साथ ही जो बड़ी बात कही गई है कि इन लोगों के द्वारा राजधानी लखनऊ के समेत जो ग्रामीण एरिया है वहां से युवतियों को प्रेम जाल में फंसाकर मुंबई ले जाकर बेचने का काम कर रहे थे।
गिरोह के कुछ आरोपियों की तस्वीर भी सामने आई है। ये चार आरोपी वही हैं जो ये पूरा गिरोह चला रहे थे। ये सभी सोशल मीडिया के जरिए हिंदू युवतियों को अपने प्रेम जाल में फंसाते हैं, उसके बाद उससे संबंध बनाकर धर्म परिवर्तन का दबाव बनाते हैं। इतने से ही नहीं इनका मन भरता तो उसके बाद उस युवती को घुमाने के बहाने बाहर ले जाकर बेच देते हैं।
फिलहाल लखनऊ पुलिस ने लगभग 125 पुलिसकर्मियों को इस ऑपरेशन को सफल बनाने के लिए लगाया था। इस ऑपरेशन में युवती को सकुशल बरामद तो किया ही गया, बल्कि इस गिरोह के चार लोगों को भी गिरफ्तार कर लिया गया है।
राजधानी लखनऊ की पुलिस ने एक ऐसे नेटवर्क को तोड़ा है जो युवतियों को अगवा कर मुंबई में ले जाकर बेचने का काम कर रहे थे। ये मामला राजधानी लखनऊ के पश्चिम जोन का है, जहां पर ये युवती को अब अगवा किया गया और उसको धर्मांतरण का भी दबाव बनाया जा रहा था। इस मामले में लगभग 125 पुलिसकर्मी लगाए गए थे और साढ़े चार घंटे में पूरी सफलता मिली। इस मामले पे ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ डीसीपी पश्चिम राहुल राज जी हैं। सर, जिस तरीके से नेटवर्क तोड़ा गया है, ये क्या पूरी घटना रही थी, कैसे आप लोग इसको ट्रेस किए और कैसे उस तक पहुंचे थे?
18 तारीख की रात में 11 बजे के लगभग यूपी 112 के आरओआईपी से एक सूचना मिली कि एक लड़की का फ़ोन आया है जो ये बता रही है कि वो खतरे में है और उसे कुछ लोग अगवा करके ले जा रहे हैं। इस सूचना पर तत्काल मैंने पश्चिमी जोन के थानों को सारे को सक्रिय किया, अपने एडिशनल एसपी, एसीपी सबको लगा दिया और उसका लोकेशन ट्रेस किया गया जो नंबर से फ़ोन आया था। तो ये पता चला कि वो दुबग्गा से होकर के रहमान खेड़ा की तरफ जो जा रही है। लड़की से भी बातचीत उसका बीच बीच में कभी फ़ोन आता था तो ये पता चला कि दुबग्गा से काकोरी मलिहाबाद की तरफ जा रही है गाड़ी। तो रहमान खेड़ा की तरफ हमारी सारी फोर्स जो है चूँकि चप्पे चप्पे पर लग गई। जब बदमाशों ने देखा कि नहीं उधर जा पा रहे हैं तो गाड़ी फिर बैक करके ले आए ऐशबाग की तरफ। तो फिर वजीरगंज थाने को ही बताया गया और यहाँ जब घेराबंदी की गई तो ये ट्रेन से बैठ करके और भागने लगे मुंबई वाली ट्रेन से। तत्काल जो है थाना बंथरा और जीआरपी को संपर्क किया गया और हरौनी के पास इनको जो है बरामद कर लिया गया लड़की को, और जो लड़का था और उसके साथ जो लोग थे उनको भी अरेस्ट कर लिया गया।
सर, जिस तरीके से ये आरोपी हैं, बाप बेटे मिलकर पूरा नेटवर्क चला रहे थे, जो ग्रामीण एरिया में जो युवतियां हैं उनको अपने प्रेम जाल में फंसाते थे, ये कैसे पूरा नेटवर्क संचालित करते थे, कैसे टारगेट करते थे कि हमें इस युवती को फंसाना है और बेचने का जो टारगेट था कि पहले से संपर्क कर लेना और फिर युवतियों को ले जाना, वहाँ पे बेच देना।
हाँ, ये जो हम लोग को जानकारी मिली है इसमें यह है कि दो साल से ये लड़की और लड़के के बीच में संबंध था। अब ये प्रेम प्रसंग के रूप में जो है ये चल रहा था और उसके बाद ये इसको बॉम्बे ले जा रहे थे क्योंकि बॉम्बे में भी इनके कुछ लोग हैं जो लड़के के हैं। तो उस संबंध में हम लोग छानबीन कर रहे हैं कि जो बॉम्बे में इनके लोग हैं वो कौन लोग हैं और वहाँ पर किस क्यों जा रहे थे, किस तरह से जा रहे थे, लड़की के ऊपर जो है क्या प्रेशर था। लड़की को लड़की ने अपना बयान दिया भी है, एफआईआर भी कराई है कि उसके साथ गलत काम भी हुआ है, मतलब उसे संपर्क किया गया है। तो हमने तीन सौ छिहत्तर धारा में जो है और तीन सौ पैंसठ, तीन सौ अड़सठ धारा और तीन सौ छिहत्तर में जो अभियोग पंजीकृत कर लिया है और गिरफ्तार कर लिया गया है चारों अभियुक्तों को। और ये सारी हम लोग छानबीन कर रहे हैं, जांच कर रहे हैं और जांच से क्लियर होगा कि इनका नेटवर्किंग का आगे क्या स्रोत है।
सर, इसमें एक जो बड़ा सवाल आ रहा है लव जिहाद का, धर्मांतरण का, क्या ऐसी भी बात अभी तक सामने आई है क्या धर्मांतरण के लिए उसके उस पर दबाव बनाया जाता है धर्म परिवर्तन के लिए?
देखिए, ये तो बिल्कुल क्लियर है कि लड़के लड़की के बीच में संबंध थे, तो कहीं ना कहीं लड़का जो है ये प्रेम प्रसंग के रूप में तो काम अपना स्टार्ट किया ही था, लेकिन किस तरह से ये इसको आगे ले जाएंगे ये हम लोग जांच का विषय है और हम लोग इसकी जांच करेंगे पूरी तहकीकात।
सर, इसमें एक जो कड़ी सामने आ रही है, जैसे बाप बेटे हो गए, जो दो लोग और हैं, तो दोनों जो पांच लोग हैं, एक अभी फरार है जिसको लेकर दबिशें भी जारी हैं, ये पांचों लोग क्या एक ही परिवार से संबंध है या फिर सब लोग अलग-अलग के हैं?
देखिए, चार लोग एक ही परिवार से संबंधित है। जो लड़का है, जिस लड़के ने जो है लड़की को फंसाया और लड़की को जो है लेकर के बुलाया, फ़ोन करके और बुला करके फिर ले आया, और जब उस लड़के ने अपने घर वालों को बुलाया जिसमें इसका पिता, इसका भाई, इसका चचेरा भाई सभी शामिल थे और एक इसका दोस्त था, पांचवा जो भी फरार है वो इसका दोस्त है जिसके कि जिसके यहाँ ले जाकर लड़की को रखा था, तो उसको हम लोग तलाश रहे हैं।
सर, सभी लोगों का काम अलग-अलग रहता था कि पूरा एक ग्रुप बना दे कि सभी लोग लड़कियों को चिन्हित करते थे कि एक को होता था कि आप प्रेम जाल में फंसाइए, दूसरा जो अलग काम करता था, क्या ऐसे कुछ लोगों का टारगेट था?
नहीं, अभी तक तो यही बात आई है कि अभी तो ये ज्वाइंट जो है इनका था, ज्वाइंटली लोग काम कर रहे थे और बाकी चीज़ें जो है और जितनी विवेचना होगी उससे क्लियर होगी।
सर, हमारे चैनल के माध्यम से जो इस तरीके की घटनाएं हैं तो आगे ना हो, इसको लेकर क्या कुछ लोगों से अपील करेंगे?
निश्चित रूप से मैं युवा वर्ग की जो लड़कियां हैं और लड़के हैं सभी से मैं अपील करूंगा कि किसी प्रकार के किसी अपरिचित, किसी अज्ञात लोगों के संपर्क में ना आएं और फेसबुक के माध्यम से भी जो है या सोशल मीडिया के ज़रिए से भी कहीं किसी के, जब तक कि उनके माँ-बाप, परिवार के लोग नहीं जो है शामिल होते हैं, वो लोग नहीं आपको जो है कहीं कहते हैं, तब तक इस तरह के जो है हरकत ना करें। कहीं भी किसी प्रकार की कोई भी घटना दुर्घटना हो सकती है।
धन्यवाद सर बात करने के लिए। तो जिस तरीके से हमारे साथ डीसीपी पश्चिम राहुल राज जी थे, इन्होंने जो बातें बताई किस तरीके से पूरा नेटवर्क तोड़ा गया, इसके साथ ही युवा वर्ग से अपील भी की है कि जिस तरीके से आजकल सोशल मीडिया के माध्यम से दोस्ती और प्रेम जाल जो है उसका नेटवर्क फैल रहा है, उस पर अंकुश किस तरीके से लगाया जाए। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV lucknow.
तो लखनऊ में भी मजहबी फरेब के चलते कहीं ना कहीं जो युवतियों की खरीद फरोख्त का सिलसिला था वो लगातार प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बढ़ता जा रहा था, जिसको पुलिस ने आखिरकार गिरफ्तार कर लिया है। उस गिरोह के सभी सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही अब उनसे पूछताछ भी की जाएगी कि अभी तक की लड़कियों को बेचा गया, कहाँ बेचा गया और इस रैकेट में और किन-किन बड़े लोगों का हाथ है या किन-किन और लोग शामिल हैं। ये तो फिलहाल जांच का विषय है जो कि जांच के बाद ही सामने आएगा। इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए प्राइम टीवी के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस।